Hello everyone and welcome to SkillBuzz. आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक केस स्टडी करने वाले हैं जहां पे मैं आपको बताने वाला हूं कि क्यों गूगल ने वन बिलियन डॉलर Airtel में इन्वेस्ट किया जबकि वो ऑलरेडी जियो का एक पार्टनर था। जैसे कि आप सबको पता है कि 2020 में जियो ने बहुत सारे पैसे उठाए थे बहुत सारे अच्छे अच्छे इन्वेस्टर्स से, राइट। 4.5 बिलियन डॉलर्स जियो ने गूगल से उठाई थी एक पूरा प्रोजेक्ट के लिए जहां पे वो पूरी तरीके से टेलीकॉम इंडस्ट्री को चेंज करना चाहते थे। 2G के जो भी यूजर्स है वो सारे 2G के यूजर्स को 4G में बदलने के लिए वो एक फ़ोन लॉन्च करना चाहते थे जो कि अफोर्डेबल प्राइस में बहुत सारे लोग खरीद पाए, और इस चीज़ को पार्टनरशिप में करने के लिए वो गूगल के साथ आए थे, जिसमें गूगल ने 4.5 बिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट किया था जियो पे। अब हम लोगों को ये अच्छी तरीके से पता है कि टेलीकम्युनिकेशन के मार्केट में Jio and Airtel, these two are the two most important players जो 70% के ऊपर मार्केट को ऑलरेडी ग्रैब करके रखे हैं। इसमें से जियो और Airtel का एक डुओपोली चलता है और बहुत ही तगड़ा कंपटीशन है। तो ये सवाल ज़रूर आता है कि ये जो Google currently one billion dollar का इन्वेस्टमेंट Airtel में किया, ये अभी क्यों किया जबकि वो ऑलरेडी 4.5 डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट किए थे जस्ट इन 2020। तो इसी चीज़ के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे कि इसके ऊपर क्या इम्प्लीकेशंस आ सकती है और ये चीज़ का क्या रीजंस हो सकता है। तो इसी थॉट के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा बैकग्राउंड दे दूं। 2020 में मुकेश अंबानी ने पूरा बिजनेस वर्ल्ड को एक तरीके से शॉक कर दिया था 20 बिलियन का इन्वेस्टमेंट उठा के 90 डेज के अंदर। बहुत सारे venture capitalist company, private equity companies, इन सब कंपनीज में से पैसा उठा के टोटल 20 बिलियन डॉलर्स का पैसा उठाए थे 90 डेज के अंदर। और पूरी तरीके से न्यूज में एक तरीके से हर दिन न्यूज आता था कि जियो इतना इतना पैसा इस इस कंपनी से उठा रही है। इसमें फेसबुक था और भी बहुत ही बड़े बड़े कंपनीज इंक्लूडेड थे। इसमें से ही 4.5 बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट गूगल ने किया था, क्योंकि इनको दोनों पार्टनरशिप में आके एक 4G का लॉन्च करना चाहते थे, एक 4G स्मार्टफोन का लॉन्च करना चाहते थे जो कि अफोर्डेबल तरीके से हर कोई यूज कर पाए और ताकि ये 2G से 4G में बदल पाए। अब ये इनका मेन पार्टनरशिप का मुद्दा था और इसी वजह से आए थे। इसमें जियो का तो सबसे बड़ा काम इस 4G फोन का बनाने का था और गूगल का जो सबसे बड़ा काम था वो कि एक तरीके से इंडियन मार्केट में अच्छी तरीके से एंट्री लेने का, क्योंकि जियो बहुत अच्छी तरीके से कस्टमर बेस में बढ़ रहा था, तो गूगल को भी एक अच्छा स्पेस मिल जाता जिसके थ्रू वो भी अपना सब्सक्राइबर्स का जो भी ग्राउंड है उसको बढ़ा लेते, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग गूगल के थ्रू अपना साइन इन करते फोन्स के ऊपर। और इसमें क्या होता है, गूगल का जो क्लाउड बिजनेस है वो क्लाउड बिजनेस एक तरीके से ग्रो करता है। अब ये जो क्लाउड बिजनेसेस है इसमें डेटाबेस का बिजनेस आता है, सर्वर का बिजनेस आता है और बहुत सारे बिजनेसेस आ जाते हैं इस पे। अब ये जो क्लाउड का बिजनेस है, इंडिया में सबसे ज्यादा क्लाउड का बिजनेस कॉर्पोरेट्स लेती है, ठीक है, क्योंकि हर एक बिजनेस को डेटाबेस रखना होता है। अब ये जो कॉर्पोरेट्स लेती है क्लाउड का बिजनेस, इसमें से सबसे ज्यादा मार्केट शेयर अभी क्लाउड का बिजनेस में दो कंपनीज का है। पहला तो माइक्रोसॉफ्ट का है ठीक है? और दूसरा जो कंपनी है जो सबसे ज़्यादा क्लाउड का बिज़नेस को चला रही है, वो है अमेजॉन वेब सर्विसेज़। ये जो दो कंपनी है, ये दो कंपनी गूगल के लिए बहुत बड़ी कॉम्पिटिटर है जब क्लाउड बिज़नेस का बात आता है तो। और इसी थॉट के साथ गूगल बेसिकली एक पूरा कैंपेन चला रहा है जिसको डिजिटाइजेशन ऑफ़ इंडिया कैंपेन बोला जाता है, जिसमें 10 बिलियन डॉलर्स के ऊपर ये पैसा रखे हुए हैं जो कि इंडिया में ये इन्वेस्ट करना चाहते हैं फॉर डिजिटाइजेशन, जिसका इनडायरेक्ट मीनिंग ये है कि वो क्लाउड बिज़नेस को अपना बढ़ाना चाहते हैं। I guess आपको ये कॉन्टेक्स्ट समझ में आ गया है। Now with that very context, ये सिचुएशन हुई थी लास्ट 2020 में जब गूगल ने इन्वेस्ट किया था जियो पे। अब उसके बाद क्या हुआ, 2020 से 2021 का जो पूरा ईयर था, इसमें एक बहुत बड़ी शॉर्टेज आ गई थी जिसको बोला जाता है सेमीकंडक्टर शॉर्टेज। ठीक है, अब ये सेमीकंडक्टर शॉर्टेज है क्या? फोन्स जब बनते हैं, फोन्स बनने के टाइम पे सेमीकंडक्टर्स का यूज होता है, जो बेसिकली एक कंडक्टर को और एक नॉन कंडक्टर के बीच में जो भी सारे कंडक्टिविटी होती है वो एक तरीके से सेमीकंडक्टर ही वो फिक्स करता है। तो सेमीकंडक्टर छोटे ऐसे चिप्स होते हैं जो फोन्स के अंदर रहते हैं, जो एक तरीके से फोन्स का पूरा फंक्शनलिटी को एक तरीके से कैट-, कैटलाइज करते हैं। अब सेमीकंडक्टर्स के प्रोडक्शन में एक बहुत बड़ी सप्लाई में शॉर्टेज आ गई। द रीजन वाज 2020 में कोविड का सिचुएशन आया। कोविड का सिचुएशन के साथ क्या हुआ, वर्क फ्रॉम होम हुआ, करेक्ट। अब वर्क फ्रॉम होम के होने के साथ लैपटॉप्स या फिर जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है उसका डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ने लगा। अब सेमीकंडक्टर से बहुत ही प्रिसिशन बेस्ड डिवाइस है जिसको बनाने में भी टाइम लगता है, और जो हाई डिमांड क्रिएट हुआ लैपटॉप में और बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, ये फॉर द लास्ट टू और थ्री डिकेड्स इतना डिमांड कभी जनरेट ही नहीं हुआ था। इतना डिमांड होने के वजह से क्या हुआ कि सप्लाई का एक शॉर्टेज हो गया, जहां पे मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो पा रहा था सेमीकंडक्टर्स का इतना ज्यादा कि डिमांड को मैच कर पाए। और इसी पर्टिकुलर सप्लाई के शॉर्टेज की वजह से, जिसको चिप शॉर्टेज बोला जाता है, जो कि लास्ट एक साल से बहुत ज्यादा हुई है, जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को भी बहुत खराब तरीके से स्ट्राइक की है, इस वजह से क्या हुआ कि इनका जो ये प्लान था कि फोर जी का फोन्स बनाना है वो उतना अच्छी तरीके से एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा था, क्योंकि फोन्स बनाने के लिए भी सेमीकंडक्टर्स की जरूरत थी। और इसी पर्टिकुलर रीजन के वजह से जो टाइम स्पैन मिला, इन टाइम स्पैन में Airtel ने भी अपना दिमाग चलाना स्टार्ट कर दिया। तो what was Airtel's plan? Airtel का प्लान में सबसे तो पहला चीज, जैसे कि मैंने बताया कि इमेंस शॉर्टेज ऑफ चिप्स के वजह से एक टाइम मिल गया Airtel को कि अपना भी वो एक बिजनेस स्ट्रेटेजी प्लान करे ताकि वो जियो के खिलाफ खड़ा हो पाए, क्योंकि जियो ने इतना अच्छा डील क्रैक कर लिया था। तो ऑब्वियसली Airtel का इससे क्या हुआ था, एक तरीके से प्रॉब्लम हो गया था बिजनेस में, क्योंकि एक डुओपोली बिजनेस में हमेशा कंपटीशन बहुत ज्यादा रहती है। एक बिजनेस एक अच्छा डील कर लेती है तो दूसरा बिजनेस एक तरीके से शॉक में आ जाती है, राइट। तो इसी वजह से इनको अब क्या हुआ था, क्योंकि प्रोडक्शन रुक गई थी तो इनको एक अच्छा टाइम मिला प्लान करने के लिए।
और Airtel ने जो सबसे अच्छा स्टेप उठाया वो ये था कि इन्होंने कॉर्पोरेट बेस अपना बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया इस टाइम के बीच में। अब देखो, गूगल का सबसे बड़ा प्लान क्या था कि उनको क्लाउड का बिज़नेस बढ़ाना है। अब क्लाउड का बिज़नेस में सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी कस्टमर बेस से ज़्यादा कॉर्पोरेट बेस में होती है, क्योंकि कॉर्पोरेट ज़्यादा पैसा पे करती है, डेटाबेस कॉर्पोरेट्स में ज़्यादा होती है, करेक्ट? इसी पर्टिकुलर रीजन की वजह से Airtel ने क्या किया, अपना कॉर्पोरेट बेस को ज़्यादा बढ़ा दिया, अपने कॉर्पोरेट में जो एक्सपोजर है और जो सब्सक्राइबर्स है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में वो ज़्यादा इन्होंने बढ़ा दिया। ऑलरेडी इनका रीच कॉर्पोरेट्स में जियो से ज़्यादा था, वो उसको और बढ़ा दिए। और उसके बाद थर्ड चीज क्या किया इन्होंने, एग्जैक्ट वैसा प्लान बनाया जैसे जियो ने बनाया था, जो कि इन्होंने भी डिसाइड किया कि वो भी अपना सेलफोन बनाएँगे जो अफोर्डेबली 4G के तरफ कन्वर्जन्स करेंगे 2G customers को। तो एक तरीके से जियो का ही जो प्लान था वो एक तरीके से इन्होंने भी एग्जीक्यूट किया, and just because they got the time for planning, अभी इनके लिए और अच्छा टाइमिंग आ गया, क्योंकि अभी धीरे से वापस चिप का जो अवेलेबिलिटी है वो बढ़ रही है, and at the same time इनका जो कॉर्पोरेट बेस है वो भी बढ़ गया है। तो इन दोनों सिचुएशन को एक साथ लेके इनके लिए एक प्रॉपर टाइमिंग भी क्रिएट हो गया। तो अब सवाल ये आता है कि गूगल ने इन्वेस्ट क्यों किया Airtel में? Why did Google invest in Airtel जबकि जियो में वो ऑलरेडी इन्वेस्टेड था? तो रीजन बहुत ही सिंपल है, दैट इज सब्सक्राइबर बेस. अब आपको अगर पता है कि मार्केट में दो खिलाड़ी है और इन दो खिलाड़ी से आपका सब्सक्राइबर बेस बढ़ सकता है। अब जियो मान के चलो आपको अगर मार्केट का टोटल 70% में से 40% दे रही है, तो बाकी 30% लेने में क्या दिक्कत है जो जियो और Airtel मिला के बनाए हैं मार्केट में। तो इसी पर्टिकुलर रीजन की वजह से इन्होंने क्या किया, 22% ऑफ टोटल इन्वेस्टमेंट जो जियो में इन्होंने किया था 4.5 बिलियन का, वो 1 बिलियन इन्होंने Airtel में भी डाल दिया, ताकि ऑल ओवर में कॉर्पोरेट्स में भी एंट्री इनका हो सके और कॉर्पोरेट्स के थ्रू ये अपना क्लाउड का बिजनेस आगे बढ़ा सके। एंड ऑल ओवर इनका जो मोटो है डिजिटाइजेशन ऑफ इंडिया का, उसको ये और अच्छी तरीके से अप्लाई कर सके और अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट कर सके। So this was all about the video. I guess आपको इस वीडियो के थ्रू अच्छी तरीके से आइडिया लगा है कि किस तरीके से गूगल ने अपना प्रेजेंस बढ़ाने के लिए डुओपोली के दोनों प्लेयर्स को एक तरीके से इन्वेस्ट कर किया ताकि वो अपना बिजनेस बढ़ा सके। बाय द वे, यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग ये होगा कि ये जो Airtel ने अपना डील क्रैक किया, इसके जवाब में जियो क्या करने वाली है, क्योंकि जियो को ये चीज़ तो अब तक नहीं आइडिया लगा होगा कि गूगल भी कुछ गूगल भी कुछ ऐसा सोचेगा कि उसके खिलाफ जाके वो उसी के कॉम्पिटिटर को एक तरीके से पैसा पे करके इन्वेस्ट करेंगे। But at the same time ये भी एक चीज़ आ जाता है कि शायद ये भी ऑल ओवर एक प्लान है ताकि किसी भी तरीके से मार्केट में किसी एक प्लेयर का मोनोपोली ना बने, क्योंकि मोनोपोलीज बनना भी एक तरीके से खराब बात है। तो I guess इस वीडियो के थ्रू आपको अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन मिला होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। Thank you for watching this video. Stay healthy and stay safe.